आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। दिया है कि निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह जो है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो, तो दोस्तों संख्याएं दी हुई हैं, श्रृंखला दी हुई है चार, दस, तैंतीस, एक सौ छत्तीस, छः सौ पचासी, फिर है प्रश्न चिन्ह। तो बताना इस प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। आइए दोस्तों इसे देखते हैं कि चार और दस, फिर तैंतीस, फिर एक सौ छत्तीस, इस श्रृंखला में जितने भी संख्याएं दी हुई हैं इनमें आपस में संबंध क्या हो सकता है। तो आइए दोस्तों इसे ज्ञात करते हैं। ये दोस्तों क्या दिया हुआ है कि चार गुणे दो करेंगे, चार में जब दो का गुणा करेंगे धन दो कर देंगे तो चार दूनी आठ, आठ में दो जोड़ेंगे दस हो जाएगा। इसी तरीके से दस से तैंतीस बनाने के लिए तीन से गुणा होगा और तीन जोड़ दिया जाएगा, दस दिया के तीस होगा, तीस में तीन जोड़ देंगे तैंतीस हो जाएगा। फिर इसी तरीके से दोस्तों अगली बार क्या हुआ है, गुणा चार हुआ है, धन चार हो गया है, तो तैंतीस में जब चार का गुणा होगा तो तैंतीस चौको होगा एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस में चार जोड़ देंगे एक सौ छत्तीस। बिल्कुल इसी तरीके दोस्तों अगली बार क्या हुआ है कि एक सौ छत्तीस में अब दो से गुणा दो जोड़, तीन से गुणा तीन जोड़, चार से गुणा चार जोड़ा गया, फिर एक सौ छत्तीस में पाँच से गुणा पाँच जोड़ा जाएगा, पाँच से गुणा किया जाएगा और पाँच से पाँच जोड़ दिया जाएगा। तो जब एक सौ छत्तीस में पाँच से गुणा किया जाएगा तो ये कितना बनेगा दोस्तों, एक सौ छत्तीस गुणे पाँच करेंगे, धन पाँच कर देंगे तो ये बनेगा पाँच छक्का तीस के जीरो हासिल तीन, तेरह छः पैंसठ तीन अड़सठ, छः सौ अस्सी धन पाँच यानी कि छः सौ पचासी। बिल्कुल सही है कि दूसरी संख्या हमें हासिल हो रही है इसके बाद वाली। तो प्रश्न चिन्ह पर क्या होगा कि जब पाँच चार से गुणा चार जोड़ा गया, फिर पाँच से गुणा पाँच जोड़ा गया, तो इस बार छः से गुणा होगा और छः जोड़ दिया जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा कि जो इससे पहले वाली संख्या है छः सौ पचासी, उसमें छः से गुणा होगा और छः जोड़ दिया जाएगा। इसे हल करेंगे, छः पंचे तीस की जीरो हासिल तीन, छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस तीस एक, अड़तालीस तीन इक्यावन के एक हासिल पाँच, छः छः छत्तीस पाँच इकतालीस, इकतालीस सौ दस प्लस छः हो जाएगा, बराबर में चार हज़ार एक सौ दस में छः जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा चार हज़ार एक सौ सोलह, जो कि दिया हुआ है विकल्प सी में। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।